Airport में pre R T P C R and pre rapid test की बुकिंग कैसे करेंगे Mumbai airport में? अगर आप Mumbai airport से फ्लाई कर रहे हैं या Mumbai airport पे लैंड कर रहे हैं, आप International पैसेंजर हैं, आप किसी और कंट्री से Mumbai airport पे लैंड कर रहे हैं, बट आपको पहले जो pre R T P C R test की बुकिंग करनी है वो आप कैसे करेंगे, कंप्लीट इस वीडियो में जानेंगे। तो चैनल पे नहीं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें आगे भी इस तरह के वीडियोस को देखने के लिए। तो चलो वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपने अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप के गूगल पे जाना है और वहाँ पे सर्च करना है R T P C R Mumbai airport. Okay, या तो आप W W dot Metropolis India dot com भी सर्च कर सकते हैं। ओके, तो पहला ऑप्शन आएगा COVID nineteen testing Mumbai airport R T P C R test at Mumbai, तो आपने इसको ओपन कर लेना है। ओके, नेक्स्ट आप देखेंगे आपके सामने मेट्रोपोलिस की एक साइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप देखेंगे get rapid R T P C R test for COVID nineteen at Mumbai airport. Okay, तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है थोड़ा सा। ये आपको टू स्टेप्स में कंप्लीट करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नेम डालना है, उसके बाद लास्ट नेम, आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है एंड यहाँ पे मोबाइल नंबर बिलोंग्स टू आपका या फैमिली के आपने वो कर लेना। मैं सेल्फ कर लेता हूँ। उसके बाद आपको अपना email एड्रेस यहाँ पे डालना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, अपना जेंडर आपने यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। फ्लाइट टाइप आपकी डिपार्चर फ्रॉम India है या अराइविंग इन India, तो यहाँ पे मैं अराइविंग इन India का बता रहा हूँ। आप अगर डिपार्चर करते हैं तो डिपार्चर पे क्लिक कर सकते हैं। ओके, एंड नीचे आपको अपना फ़्लाइट नंबर डालना है जिस फ़्लाइट से आप India Mumbai आ रहे हैं। ओके, एंड यहाँ पे नेक्स्ट है सिलेक्ट प्रीफर्ड टेस्ट। तो यहाँ पे दो टेस्ट हैं, दोनों का प्राइस अलग है। अगर आप Rapid R T P C R कराते हैं तो उसके लिए आपको one thousand nine hundred seventy five pay करना है एंड पी सी आर कराते हैं तो उसके लिए आपको फाइव हंड्रेड पे करना है। ओके, तो ये डिपेंड करता है और इनकी टाइमिंग अलग से रहती है। अगर आप R T P C R कराते हैं तो ये आपको दो चार घंटे ले लेगा और इसमें आपको आधा घंटा एक घंटे के अंदर आपको रिपोर्ट मिल जाती है rapid R T P C R के अंदर। ओके, और यहाँ से आप कौन सी कंट्री से आ रहे हैं वो आपने सेलेक्ट कर लेना है एंड अराइविंग डेट, कौन सी डेट को आप मुंबई पहुँचने वाले हैं वो डेट आपको डालनी है यहाँ पे। एंड अराइविंग टाइम, यहाँ पे आपने टाइम डाल लेना है, एग्जांपल के लिए टेन थर्टी यहाँ पे ए एम पी एम कर लेना है। ओके, उसके बाद टू India आपने यहाँ पे कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट है हैव you been vaccinated, अगर आप वैक्सीनेटेड हैं तो येस करें, अगर नहीं है तो नो पे नो कर लें। तो अगर येस हैं, येस करने के बाद आपको यहाँ पे नेम ऑफ वैक्सीन, कौन सी वैक्सीन लगाई है and dose first, okay first dose की डेट यहाँ पे डालनी है आपने, dose date second, second dose कब लगाई थी वो डेट डाल के नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आप यहाँ पे देखेंगे जो आपने सेलेक्ट किया था वहाँ पे नीचे आ जाएगा, आपको 500 पे करना है। मैंने 500 चूज़ किया था तो यहाँ पे 500 आ रहा। आपने अगर 1975 वाला चूज़ किया होगा तो वो यहाँ पे आ जाएगा। स्टेप टू में आप देखेंगे यहाँ पे आपको एड्रेस डालना है, room and flat number, society, apartment, area, colony, village, landmark, zip code आपको डालना है एंड Passport नंबर डालना है अपना। ओके, नीचे पेमेंट मेथड में यहाँ पे दो पेमेंट मेथड्स हैं, पे एट सैम्पल कलेक्शन, तो ये वाला ऑप्शन जब आप Mumbai airport पे आएंगे उसके बाद वहाँ पे एक डेस्क होगा इनका, आप उस डेस्क पे जाएंगे और अपना जो आप अभी आपको एक मेल आएगा, वो मेल जैसे आप वहाँ पे शो करेंगे तो उसके बाद आप वहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा सैंपल कलेक्शन के टाइम पे। अगर आप ऑनलाइन पे करना चाहते हो तो पे ऑनलाइन पे क्लिक करें और आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पे एट सैंपल कलेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। जब मैं Mumbai airport में पहुँचूँगा, वहाँ पे इनका डेस्क, एक डेस्क है, वहाँ पे जाके जब ये सैंपल कलेक्ट करेंगे उस वक्त पे कर लूँगा। ओके, और नीचे आपको यहाँ पे इसको चेक करना है, इसको आपने रीड करना है एंड ये आपको एक कंफर्मेशन है, इसको आपने ओके करना है। उसके बाद आपने पे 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 नाउ पे क्लिक करना है। ओके, नेक्स्ट आप यहाँ पे देखेंगे thank you, thank you for choosing Metropolis, your COVID nineteen COVID R T P C R test has been booked, please share this reference I D, जो आपकी आईडी है वो at the Metropolis airport help desk for your COVID R T P C R test. Okay, तो अभी आपको एक मेल भी आएगा, उसमें भी आप चेक कर सकते हैं। आपको दिखा देता हूँ एक बार, आप देख सकते हैं आपका नेम रहेगा dear and thank you for booking. Okay, तो ये आपको शो करना है, we have received your details, please show this email to our team in Mumbai airport. Okay, तो Mumbai airport में आपको ये दिखाना पड़ेगा एंड नीचे आपको नेम वेम आपका एड्रेस सब डिटेल्स रहेगा। ओके, एंड पे का मैंने बता दिया आपको, ऑनलाइन अगर आप पे करना चाहते हैं तो ऑनलाइन कर सकते हैं। ओके, नहीं तो आप वहीं पे ऑन द स्पॉट पे कर सकते हैं, पे लेटर करके। ओके, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए। And thanks for watching, see you in next video.